हलो गाईज इस वीडियो में बद आपको बताऊंगा क्रियल मी यूवन में थीम स्टोर कैसे डाउनलोड करें इंस्टॉल करें फिर उसके बाद थीम डाउनलोड करके कैसे अपने फोन का लुक नया और चेंज करें सबसे पहले तो आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए एप लिंक को क्लिक करके अपने फोन में थीम स्टोर की अप्लिकेशन इंस्टॉल कर लीजिए इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसको सैटिंग्स में जाकर आप अपने मोबायल में कोई वीधीन डाउनलोड करक किस onze नगए झाल कर आपको फ्रिंक्रिप्रॉक्स में पायार वीध। झाल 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 तो सबसे पहले जाएंगे सेटिंग्स में होम और बॉल्ल पेपर स्क्रीन आएगा उसमें क्लिक करने के बाद आप देखोगे इसमें एक उप्शन आता है सेट थीम उसके अंदर जाएंगे आप तो डायरेक्ट आपका थीम स्टोर खुल जाएगा फिर इसमें आप देखेंगे कई सारी थीम्स हैं जो आप इंस्टॉल कर सकते हैं डाउनलोड करके इंस्टॉल करके और डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं अपने मवाईल में कई सारी थीम्स हैं कई सारे बॉल पेपर्स हैं यह वाल पेपर सेक्शन है बहुत अच्छे अच्छे वाल पेपर हैं इस अप्लिकेशन में तो चलिए मैं आपको एक थीम्स अप्लाई करके दिखाता हूँ यह देखिए कफी अच्छे आइकंस आइकंस और मैं इसकी लॉक स्क्रीन भी दिखा देता हूँ आपको यह नॉटिफिकेशन पैनल है जो चेंज नहीं होता है सिर्फ लॉक स्क्रीन आइकंस और वाल पेपर चेंज होता है तो थैंक यू गईस अब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू हुआ हुआ